किसानों की डिमांड पे, हमारी जनप्रतिनिधियों की डिमांड पे, मंत्रिमंडल के साथियों की डिमांड पे ये 15 क्विंटल से बढ़ा के 20 क्विंटल किया।
सीएम भूपेश बघेल की इस घोषणा के बाद एक तरफ किसानों के चेहरे खिलखिला उठे, लेकिन बीजेपी को यह घोषणा रास नहीं आ रही है। अब धान खरीदी के मुद्दे पर बीजेपी प्रदेश सरकार को घेर रही है। मामले में पूर्व मंत्री अजय चंद्राकर ने न्याय योजना को धान तस्करी न्याय योजना बताया है। साथ ही 20 क्विंटल धान खरीदी योजना को राजनीतिक लॉलीपॉप कहा है।
छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने 20 क्विंटल धान खरीदने की घोषणा विधानसभा में की थी। 2021 तक के धान उत्पादकता के आंकड़े मेरे पास मौजूद हैं, मैंने विभिन्न स्रोतों से इसको जुटाया है। 22-23 और 23-24 के आंकड़े अभी उपलब्ध नहीं हैं। तो सबसे ज़्यादा उत्पादकता जो है रायपुर में 17.58 क्विंटल प्रति एकड़ है। इसका मतलब यह है कि 20 क्विंटल की घोषणा सिर्फ राजनीतिक है या फिर ये कांग्रेसियों के लिए धान तस्करी न्याय योजना है।
भले ही अब अजय चंद्राकर 20 क्विंटल धान खरीदी को लेकर सरकार को घेरें, लेकिन जब से कांग्रेस की सरकार प्रदेश में बनी है तब से बीजेपी 20 क्विंटल प्रति एकड़ धान की खरीदी की मांग करती आई है। वहीं अब उसके आरोप लगाने पर कांग्रेस का कहना है कि अजय चंद्राकर को भगवान सद्बुद्धि दे।
अजय चंद्राकर जी को भगवान सद्बुद्धि दे। छत्तीसगढ़ धान का कटोरा है और धान के कटोरा के जो मालिक हैं यहाँ के किसान, यहाँ के मेहनत कश लोग, ऐसा बोल करके सरासर उनका अपमान कर रहे हैं।
छत्तीसगढ़ में धान खरीदी पर सियासत कोई नई बात नहीं है। जाहिर है कि धान खरीदी सीधे किसानों से जुड़ी है। ऐसे में इस बड़े वर्ग को साधने की कोशिश बीजेपी और कांग्रेस दोनों की ओर से हो रही है। अब देखना होगा धान खरीदी पर शुरू हुई सियासत चुनाव से पहले कितना जोर पकड़ती है। Bureau report, Bansal news. नमस्कार, मैं हूं दीपक मिश्रा और छत्तीसगढ़ आज का हमारा मुद्दा है 20 क्विंटल की सियासत। जी हां, धान खरीदी को लेकर छत्तीसगढ़ में फिर सियासत गरमा रही है। सीएम भूपेश ने ऐलान किया है कि प्रति एकड़ 20 क्विंटल धान की खरीदी होगी, जिस पर अब बीजेपी ने कांग्रेस पर आरोप लगाए हैं। जाहिर है कि इस साल विधानसभा चुनाव होना है और ऐसे में धान खरीदी के जरिए किसानों को साधने की कवायद तेज होती दिख रही है। तो करेंगे चर्चा आज इसी विषय पर। मिलिए मेहमानों से जो हमारे साथ पैनल में जुड़ रहे हैं, शामिल हो रहे हैं। हमारे साथ कांग्रेस प्रवक्ता सुरेंद्र वर्मा जी जुड़ रहे हैं, बीजेपी प्रवक्ता देवलाल ठाकुर जी जुड़ रहे हैं और किसान नेता पारसनाथ साहू जी जुड़ रहे हैं। आप तीनों पैनलिस्ट का बहुत स्वागत है। चर्चा की शुरुआत सबसे पहले देवलाल ठाकुर जी आपकी प्रतिक्रिया लेकर मैं करूंगा। एक तरफ तो सीएम भूपेश बघेल ने बड़ा ऐलान किया है, प्रति एकड़ 15 से बढ़ाकर अब वो 20 क्विंटल धान खरीदी की बात कह रहे हैं, जिससे किसान सबसे ज्यादा खुश हैं। किसानों के चेहरे इस वक्त खिलखिला रहे हैं, लेकिन बीजेपी यानी आपकी पार्टी सरकार को इस मसले पर घेर रही है, ऐसा क्यों?
देखिए, ऐलान अभी नहीं हुआ, आप पूर्व से
से पहले जो कांग्रेस के जो शीर्ष नेतृत्व है, जो छत्तीसगढ़ में 2018 में चुनाव हुए, उस समय का शीर्ष नेतृत्व श्री राहुल गांधी जी यहाँ पर आके घोषणा किए थे, धान खरीदी की कोई लिमिटेशन नहीं होगा, कोई लिमिट नहीं होगी। आप उसको देखिए कि उस दिन के बाद तो उस पर यह भी बात नहीं की गई थी कि गर्मी फसल, रबी फसल, खरीफ फसल, किसी की बात नहीं थी। सारा धान दाना दाना कांग्रेस की सरकार आती है तो खरीदेगी। उसके बाद हुआ क्या, आपने कभी भी 20 क्विंटल धान नहीं खरीदा। कांग्रेस ने कभी 20 क्विंटल धान नहीं खरीदा। 4 सालों तक आप 15 क्विंटल धान खरीदते रहे। और यहाँ तक आलम ये हुआ कि आपने, आपके राहुल गांधी जी ने कहा था कि हर धान की खरीदेंगे, आपने तो एक फसल को ही खा गए। अभी बात आती है कांग्रेस भाजपा की, यही पर देखिए कि बगल में पड़ोसी राज्य है madhya pradesh, जहां पर धान भी खरीदा जा रहा है 20 क्विंटल, फिर से खरीदा जा रहा है, और गेहूं भी 18 क्विंटल खरीदा जा रहा है। तो ये कांग्रेस यहाँ पर कोई नई बात नहीं कर रही है, अपने जो पुराने बातें हैं, जो पुराने वादे हैं, जैसा बेरोजगारों का 4 साल तक बेरोजगारी भत्ता खाते रहे, वैसे किसानों का 5 क्विंटल जो अनलिमिटेड था उसको भी खाते रहे, और एक जो फसल है उसको तो पूरा ही खा गए। तो ये कांग्रेसियों का हमेशा से मूल चरित्र रहा है, कहते कुछ है और करते कुछ है।
लेकिन देवलाल जी,
आखिर गरीब किसानों के धानों को तो ये लोग खाए ना, गरीब बेरोजगारों के रोजगार को तो ये लोग खाए ना।
सच कौन कह रहा है? अगर आप ये बात कह रहे हैं तो फिर हम किसकी बात माने?
तो
एक तरफ आप ये बात कह रहे हैं तो कांग्रेस की सरकार तो कह रही है कि धान खरीदी के मामले में हर साल हम नया कीर्तिमान भी स्थापित कर रहे हैं, तो फिर सच्चाई क्या है?
देखिए, कीर्तिमान क्या किस बात की, मैंने तो कहा ना कि इस देश के प्रधानमंत्री ने कहा ही था कि इस प्रदेश में रहने वाले, पूरे देश में रहने वाले किसानों की आय वृद्धि। मैं तो बोल रहा हूँ ना, छत्तीसगढ़ और बगल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है मध्य प्रदेश में, वहां पर आपके बंसल न्यूज के माध्यम से कई लोग देख भी रहे होंगे, दोनों फसल खरीदते हैं वहां पर, चना, उड़द, मूंग सभी चीज को खरीदते हैं, गेहूं खरीदते हैं, धान खरीदते हैं, 50 क्विंटल एक हेक्टेयर में खरीदते हैं तो 20 क्विंटल होता है। तो यहाँ पर सरकार के किसानों के साथ अहित में काम कर रही थी। आपको खरीदना ही था तो 4 साल तक आप सोए थे, कहीं ना कहीं आपको अपनी अकर्मण्यकारी नीति के लिए किसानों से माफी मांगना चाहिए। और आप धान खरीदने की बात कर रहे हैं, आप सरकार के अतिरिक्त चावल के बहाना बनाकर लेंगे करके आपने आज 20 क्विंटल करने की घोषणा करें। आप अपना जो बोनस दे रहे थे, जो 1800 रुपया से 700 रुपये बोनस दे रहे थे, आज तो 2060 रुपये हो गया है ना समर्थन मूल्य, तो बाकी के पैसे को क्यों नहीं बढ़ाया गया? अगर आपके सरकार में कांग्रेस की सरकार किसानों का हित चाहती है, आप अपने बोनस को सीधे बढ़ा दीजिए, उस पर कोई चर्चा नहीं है। सिर्फ एक खरीदी के मामले पर खाद्य विभाग को जो अतिरिक्त चावल केंद्र सरकार द्वारा लिया जाएगा उस पर ये मुख्यमंत्री जी बात कर रहे हैं। लेकिन 4 साल तक इन्होंने कभी भी किसानों का पूरा दाना दाना नहीं खरीद पाया।
ठीक,
इस पर छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल को माफी मांगनी
चलिए मैं जवाब ले लेता हूं सुरेंद्र जी से। ठीक है सुरेंद्र जी, क्या कहेंगे आप, क्योंकि जिस तरह से आपकी सरकार अच्छा काम कर रही है किसानों के हित में, किसानों को लगातार फायदा पहुंचाने का काम कर रही है, लेकिन धान खरीदी के इस मसले पर बीजेपी तो कह रही है कि आपकी पार्टी कहती कुछ है, करती कुछ है।
दीपक जी, बदजुबानी जो है वो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का चरित्र बन चुका है। ये किस मुंह से आरोप लगाते हैं? 2013 में जब ये आखिरी बार चुनाव जीते, रमन सिंह की सरकार में, याद कर ले, 10 क्विंटल खरीदे थे। जब कांग्रेस सड़क पे आई तब उसको बढ़ा के 15 क्विंटल करना पड़ा। 2100 समर्थन मूल्य और 300 रुपया बोनस, 2400 का वादा था, दिए कितना 2013 में? 1370। हर किसान का 1030 रुपया प्रति क्विंटल। ये डकैती करने वाले भाजपा ही किस मुंह से आरोप लगा रहे हैं? कभी ये किसानों को खालिस्तानी कहते हैं, कभी आतंकवादी कहते हैं, कभी परजीवी कहते हैं, कभी आंदोलनजीवी करते हैं।
चुका है। कांग्रेस का मूल चरित्र रहा है और कांग्रेस के लोगों को सोच रहे हैं कि बगल राज्य में, पड़ोसी राज्य में 20-20 क्विंटल धान खरीदा जा रहा है।
आज इनके बदजुबान नेता अजय चंद्राकर, उनको माफी मांगनी चाहिए। प्रदेश के 38 लाख किसान परिवारों का अपमान किया है तस्कर कह के।
आप लोग को देखना चाहिए कि वहां पर गेहूं को भी खरीदा जा रहा है। आप ममता मारे आप बात करेंगे।
ये गंद फैलाना छोड़ दो।
कांग्रेस के लोग जो है हमेशा इसका मूल चरित्र रहा है
देवलाल जी अपने समय में बोलिएगा, ये कांग्रेस में हुआ
देवलाल जी
और बात
करते थे,
बारी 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 से,
यही करते हैं और
ये युवा कांग्रेस के पदाधिकारी थे, ये व्यक्तिगत स्वार्थ में जो है रमन सिंह के तलवे चाटने गए थे, आज किसानों का अपमान कर रहे हैं।
देवलाल जी बारी बारी से, मैं लौटूंगा आपके पास, आपको वक्त दूंगा।
आज दीपक जी जो विषय है, अजय चंद्राकर के बयान पर एक शब्द नहीं फूटता इनके मुंह से। और भूपेश बघेल सरकार ने प्रमाणित किया है अपने काम से। पहला वादा था घोषणा पत्र में कर्ज माफी का, वो हमने पूरा किया। सिंचाई कर माफ करने का वादा था, वो हमने पूरा किया।
माफी मांगना होगा भूपेश बघेल को। 4 सालों तक जिस प्रकार से छत्तीसगढ़ के किसानों के मेहनत और मजदूरी की कमाई को खाया है, ये दाऊ किसानों को बलिहार समझा है, उसको माफी मांगना होगा।
2500 रुपए समर्थन मूल्य बता दे, आज 2640 और 2660 किसानों को यदि कहीं मिल रहा है पूरे देश में तो वो छत्तीसगढ़ है। अभी एमपी की बात कर रहे थे,
छत्तीसगढ़ के किसान देश
देवलाल जी
मध्य प्रदेश में कितना
नहीं, छत्तीसगढ़ के
मैं आऊंगा आपके पास, देवलाल जी
मिल रहा है?
किसान जानती है।
और ये इस प्रकार से झूठ बोलते हैं। ये जो आंकड़े अजय चंद्राकर जी बता रहे थे वो केंद्रीय उत्पादन के आंकड़े हैं।
अरे छत्तीसगढ़ की किसान जानती है, आपका राहुल गांधी झूठ का भगवान है। आप झूठ बोलकर कर दिया, कोई लिमिट नहीं होगा।
छत्तीसगढ़ की जो परिस्थिति और जो वातावरण है, जो मौसम है यहाँ का दीपक जी,
अरे किसानों का पूरा फसल खा गए आप लोग।
सुन लीजिए, देवलाल जी आग्रह है आपसे, सुन लीजिए ना।
वो धान की खेती के अनुकूल है। लगातार दीपक जी भेंट मुलाकात में यह मांग की जाती रही किसान संगठनों की और किसानों की कि ये सीमा बढ़ाई जाए। यहाँ जांजगीर जिला है, यहाँ रायगढ़ जिला है, रायपुर जिला, धमतरी और तमाम जगह हैं जहां पर 22 से 25 क्विंटल धान का उत्पादन होता है। तो ये दली चाटुकारिता में इस प्रकार से गलत बयानी करते हैं भाजपाई।
चलिए, लेकिन सुरेंद्र जी, जिस तरह से बीजेपी की तरफ से प्रतिक्रियाएं आ रही है, अजय चंद्राकर का भी बयान आपने सुना, वो तो कह रहे हैं कि उन्होंने 2021 तक के जो है आंकड़े निकलवाए हैं और रायपुर का वो हवाला दे रहे हैं, राजधानी रायपुर में 17.5 के आसपास कुछ अधिकतम पैदावार वो बता रहे हैं प्रति एकड़ 20 क्विंटल, फिर आपकी सरकार कैसे खरीद रही, वो इस पर सवाल उठा रहे हैं।
दीपक जी, मैं स्वयं किसान परिवार से हूं। अछोली में मेरी जमीन है जो 50 किलोमीटर है। ये भाजपा के नेता चले मेरे साथ बैठे हैं पारसनाथ रजवाड़े जी, इनसे आप पूछ लीजिए। ये छत्तीसगढ़ है जहां के मेहनत कश किसान 30 और 32 क्विंटल तक प्रति एकड़ लेते हैं पैदावार। और ये जो आंकड़े झूठ झूठ परोस रही है भारतीय जनता पार्टी, ये केंद्रीय आंकड़े हैं जो भी 3 साल पुराने हैं। मोदी सरकार ने तो आंकड़े दुर्भावनापूर्वक छुपाने का काम कर रही है।
सरकार के हैं ना, आंकड़े सरकार के हैं, छत्तीसगढ़ सरकार के हैं, तो झूठ आप बोल रहे हैं ना।
ये आसमान में थूकेंगे, ये किसानों को तस्कर कहेंगे, तो ये इनके राजनीतिक भविष्य अपना सोच ले।
चलिए, मैं दोनों मेहमानों के पास लौटूंगा। मैं पारसनाथ जी से ज़रा बातचीत कर लेता हूं। पारसनाथ जी, हमारे दोनों मेहमान राजनीतिक मेहमान हैं, अपना अपना तर्क रखना, आरोप लगाना राजनीतिक दलों का काम होता है, लेकिन आप किसानों के दुख दर्द को, उनकी परेशानी को बखूबी समझते हैं। अच्छा होता है जब कोई भी सरकार किसानों के हित में काम करती है। हम बीजेपी कांग्रेस में नहीं पड़ते हैं, लेकिन जिस तरह से इस वक्त वर्तमान में छत्तीसगढ़ में किसानों को लेकर सरकार काम कर रही है, धान खरीदी का मसला हो, सौगातें देने का मसला हो, किसानों की जनहितैषी योजनाओं की हम बात करें, क्या कहेंगे आप धान खरीदी के मसले पर सीएम भूपेश का यह बड़ा फैसला, इस पर आप क्या टिप्पणी करेंगे?
मैं तो छत्तीसगढ़ के किसानों के तरफ से धान खरीदी की लिमिट जो 15 से 20 बढ़ाकर 20 क्विंटल किया है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। और इस पर आपत्ति जताने वाले अजय चंद्राकर जी की मैं कड़ी निंदा करता हूं। ये किसानों का सरासर अपमान है। वो कहते हैं कि 17 क्विंटल या 17.5 क्विंटल उत्पादन होता है और बाकी का तस्करी करेंगे। मैं बता देना चाहता हूं, धमतरी इलाका में 32 से 36 क्विंटल उत्पादन होता है। राजिम इलाके में औसत 32 क्विंटल उत्पादन होता है।
प्रति एकड़।
हमारे आरंग इलाके में 22 से 25 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन होता है।
अच्छा,
आप कवर्धा एरिया में ले लो, बेमेतरा एरिया में ले लो, 20 से ऊपर उत्पादन होता है। सिर्फ बस्तर में 20 से कम उत्पादन होता था, जो कि आज आधुनिक खेती करके वहाँ भी उत्पादन बढ़ रहा है। इनके खुद कुरुद के इलाके में आज इस कार्यक्रम को देख रहे होंगे कुरुद क्षेत्र के किसान लोग, तो निश्चित रूप से इसको कोसेंगे। वहाँ भी 20 से 25 क्विंटल उत्पादन होता है। और ये कैसे बोलते हैं, निश्चित रूप से ये किसान विरोधी ये भारतीय जनता पार्टी का चाल चरित्र चेहरा उजागर हो गया है। किसानों के प्रति इनकी क्या सोच है ये आज उजागर हो गया है। इसकी हम लोग कड़ी निंदा करते हैं और ये किसानों से माफी मांगे, अन्यथा हम लोग इसकी कल पुतला दहन करेंगे।
ठीक है, लेकिन पारसनाथ जी, हम देखते हैं हमारे देश में ये भी विडंबना है, किसानों को लेकर, युवाओं को लेकर, महिलाओं को लेकर, एक विशेष तबके को लेकर सरकारें बड़े बड़े वादे भी करती है। मैं छत्तीसगढ़ के लिहाज से बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक कॉमन आपसे सवाल पूछ रहा हूं। लेकिन जिस तरह से किसान, कई बार किसानों से वादे तो होते हैं, कई दफा किसान ठगा भी महसूस करते हैं और कई दफा किसान काफी खिलखिलाते भी हैं कि हमने तो ऐसा सोचा नहीं था कि सरकार हमारे लिए इतना कुछ सोचेगी।
मैं पक्ष विपक्ष दोनों की बात कर रहा हूं। छत्तीसगढ़ में किसानों को लेकर पूरे परिप्रेक्ष्य में योजनाओं से लेकर किसानों के जनहितैषी योजनाओं से लेकर जो काम इस वक्त चल रहा है, इस पर आप क्या टिप्पणी रखते हैं? क्या ये काम लगातार आगे भी होना चाहिए या इसमें कुछ सुधार या फिर इसमें कुछ और कुछ एडिट करने की आप इसमें आवश्यकता महसूस करते हैं?
नहीं, छत्तीसगढ़ में चाहे भूमिहीन किसानों की हो, चाहे गौठान के माध्यम से उसमें कार्य करने वाले स्व सहायता समूह हो, सबके लिए मतलब बहुत अच्छा काम कर रहा है। और पूरा पूरा विश्वास है कि जो कांग्रेस पार्टी ने या भूपेश सरकार ने जो किसानों के प्रति वादा किया है वो अक्षरशः पालन कर रहा है। एक मैं नहीं कर रहा, आप किसी भी से पूछ लीजिए, भूपेश है तो पूरा भरोसा है, ये चरितार्थ हो रहा है छत्तीसगढ़ में। और ये जो 20 क्विंटल जैसे पहले बोला था हम 2500 देंगे, उसे भी पूरा किया। आज 20 क्विंटल बोले हैं, उसमें हम लोग किसानों को कोई शक नहीं है।
ठीक, देवलाल जी क्या कहेंगे?
देखिए, पहले तो हमारे जो किसान नेता है वो इस बात को सुधार लें कि अजय चंद्राकर जी ने कहीं पर स्वयं की व्यक्तिगत राय जनता के तहलका पर नहीं रखी। वो आपके कांग्रेस का ही जो रिपोर्ट है उसको सरकार के आंकड़े को पढ़कर बताया है कि 17.5 क्विंटल इन लोगों की हाईएस्ट खरीदी है जो एकड़ पीछे होती है, उस उत्पादन को बताया। इसको पहले समझ लीजिए, इस बात को समझने की आवश्यकता है। जब तक आप समझेंगे नहीं, उसकी व्यक्तिगत राय नहीं है। वो ठीक है, कुरुक्षेत्र से आते हैं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, किसान अधिक पैदावार लेते हैं, सवाल तो उनकी यही है ना,
नहीं, हम अच्छे तरीके से समझते हैं। आप झूठ बोल रहे हैं, आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं, आप
ठाकुर झूठ बोल रहे हैं,
सवाल
उसमें तस्कर शब्द
ये
तो उनकी यही है।
प्रयोग किया था।
बेशर्मी है। ये गमले में धनिया उगाने वाले ये किसानों की बात करेंगे?
अरे सवाल तो उनकी यही है ना कि ये कांग्रेस की सरकार झूठ क्यों परोस रही है।
ये खेत में उतर के देखे जाके किसानों के।
आपको सुनना पड़ेगा, आप सुनेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा। सवाल तो वो यही कर रहे हैं ना, वो तो बता रहे हैं कि किसान
17.5 क्विंटल उत्पादन होता है।
अरे आप कुछ भी बोल के निकल जाएंगे।
ज्यादा पैदावारी करते हैं, लेकिन कांग्रेस की सरकार झूठ बोल रही है कि 17.5 क्विंटल सरकारी आंकड़े हैं, उनका मन का आंकड़ा नहीं है, उनका घर में बनाया आंकड़ा नहीं है, ये कांग्रेस का दिया हुआ आंकड़ा है और इसको आपको मानना पड़ेगा।
7 क्विंटल बोलते हैं ये, 7 क्विंटल 72 किलो ये कहते हैं। शर्म आनी चाहिए। ये दली चाटुकारिता में बेशर्मी से झूठ बोलते हैं, किसानों को तस्कर कहते हैं।
और कांग्रेस का यही मूल चरित्र है कि वो मान रही है। आज एक चीज बताइए, मैं ये किसान नेता से पूछता हूँ कि इस छत्तीसगढ़ में 300 किसान हाथी के कुचलने से मर गए, यहाँ के किसानों को 5 लाख रुपया मुआवजा दे रहा है और इस प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी उत्तर प्रदेश आज 50 लाख रुपया मुआवजा दे रहे हैं।
अरे उत्पादन कितना होता है उस पर बात करो।
यही चरित्र है किसानों के साथ।
आप
आप 10 साल का कोशिश करने के लिए
बात से पलटिए मत।
15 साल ठगते रहे, बोनस कब दिया बताया चुनावी साल को छोड़ के।
50-50 लाख मुआवजा देंगे। इस बात को समझने की आवश्यकता है, कहीं न कहीं इस प्रदेश के मुख्यमंत्री किसानों को गुमराह कर रहे हैं।
एमएसपी की कानूनी गारंटी मिल गई क्या?
आज फेंसिंग पोल का पैसा मिलता था, उस फेंसिंग पोल के पैसे को हड़प लिया गया।
2022 तक किसानों का आय दुगना करने का वादा किया था, लागत 4 गुना कर दिए।
आज इस प्रदेश में जो मुख्यमंत्री कर रहे हैं उसको सोचने की जरूरत है।
माफी मांगो किसानों से।
और छत्तीसगढ़ की जनता से तो इस प्रदेश के मुख्यमंत्री को माफी मांगना चाहिए कि आखिर क्यों इस छत्तीसगढ़ के जो किसान है, ये बगल में मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश दाना खरीदने की बात है तो बगल के मध्यप्रदेश है।
नहीं सुरेंद्र जी आपके पास कोई अभी लेटेस्ट आपके पास कोई सरकारी आंकड़े हैं? क्योंकि देवलाल जी कह रहे हैं कि अजय चंद्राकर ने कोई व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं की है, वो सरकारी आंकड़ों के बूते 2021 तक की बात कह रहे हैं कि अधिकतम 17.5 प्रति एकड़ क्विंटल की वहां पर पैदावार हुई है, तो बाकी का फिर सरकार अगर खरीदेगी अतिरिक्त, उसका हिसाब क्या होगा? आपके पास कोई लेटेस्ट आंकड़ा है 2023 तक, 22 तक?
जी, किसानों का जो धान का खरीदी का पंजीयन होता है वो भी एक रिकॉर्ड है, अनावरी रिपोर्ट भी रिकॉर्ड है, और जो गिरदावली की जाती है वो भी रिकॉर्ड है। छत्तीसगढ़ में 38 लाख किसान परिवार हैं। यदि भाजपाइयों के मन में कोई संशय है तो जाके पूछ ले किसानों से, और ये झूठ फैलाना छोड़ दे।
आप अपने आंकड़े को दुरुस्त कीजिए। आप जो आंकड़े लिए चोरी का, आप गरीबों का 5 किलो राशन खा गए।
ये अजय चंद्राकर जी जो है मानसिक संक्रमण के शिकार हैं, ये पूरी तरह से झूठ है और ये भाजपाइयों के द्वारा गढ़ा हुआ आंकड़ा है।
आप जो चोरी का आंकड़ा दे रहे हैं ना 17.5, वो कांग्रेस का आंकड़ा है, कांग्रेस की सरकार का आंकड़ा है किसानों की तरफ से।
जब ये सरकार में होते हैं तो वादा खिलाफी करते हैं।
अजय चंद्राकर जी ने उस बात पर सवाल उठाया है कि आप किसानों का हक खा रहे हैं, अधिकार खा रहे हैं, आप किसानों के लिए लोगों से हित का बात कर रहे हैं।
आपको याद होगा, ये वही देश है जहां 2014 में ये स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करने का C2 फार्मूले पर लागत में 50% लाभ देने का वादा किए थे भाजपाइयों ने।
35,000 लोग आपके किसान के लिए लाइन के लिए खड़े हैं, आप उनको लाइट नहीं दे रहे हैं। इस प्रदेश में मक्का लगाने वाले किसानों का मक्का नहीं खरीद रहे हैं, गेहूं नहीं खरीद रहे हैं, चना नहीं खरीद रहे हैं, समर्थन मूल्य पर क्यों नहीं खरीद रहे हैं?
क्या हुआ उसका? 2022 तक किसानों की आय दुगनी करने का वादा किए थे, किए उल्टा, लागत 4 गुना कर दिए, डीजल पे सेंट्रल एक्साइज 10 गुना।
ठीक है देवलाल जी, लेकिन देवलाल जी आप दर्शकों को या किसानों को, छत्तीसगढ़ के किसानों को कैसे आश्वस्त करेंगे कि सत्ता में अगर आप आते हैं तो आप इस पर अपना क्या मत रखते हैं?
और जिस प्रकार से
क्योंकि सुरेंद्र जी का कहना है कि हम जब विपक्ष में थे, हमारे सड़कों पे आने पर हमने 10 से 15।
भाजपाइयों को भरोसा नहीं करेगा।
किसान विरोधी है, बिल्कुल नहीं देंगे।
15 साल छत्तीसगढ़ में ठगे और 8 साल से मोदी जी ठग रहे हैं।
सुन लीजिए पहले,
भाजपा पर हमें जरा भी भरोसा नहीं है।
8 साल से मोदी जी ठग रहे हैं। स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश का वादा 2014 में था दीपक जी, पूछिए इनको क्यों लागू नहीं हुआ?
तभी तो पता चलेगा। कांग्रेस के लोगों की यही तो चरित्र है कि मूल बातें सुनना ही नहीं चाहते ना।
एमएसपी की कानूनी गारंटी का वादा किसान आंदोलन में किए थे, कब लागू होगा वो?
आपको सुनना पड़ेगा, आप सुनेंगे तभी बोलूंगे ना। अगर लंबे लंबे तो पता क्या चलेगा कि भारतीय जनता पार्टी चाहती
2012 तक
नहीं
क्या
किसानों की आय दुगनी
देवलाल जी,
है किसानों के लिए।
करने का वादा किया था, क्या हुआ उस वादे का?
सुरेंद्र जी का कहना है कि कांग्रेस ने दबाव बनाया, कांग्रेस ने दबाव बनाया।
किसान कभी
सुरेंद्र जी कह रहे हैं कि कांग्रेस सड़कों पे आई तब आपने 10 से 15 किया था।
तभी पता चलेगा ना, सुनेंगे तभी पता चलेगा ना।
जी
मैं आपने मूल बात ये पूछा कि भारतीय जनता पार्टी इस समय किसानों के लिए चाहती क्या? पूरे देश में बगल के पड़ोसी राज्य है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, किसानों से 20 क्विंटल खरीद रहे हैं, साथ में अगर गेहूं बो रहे हैं डबल फसल गेहूं भी खरीद रहे हैं, चना बो रहा है चना भी खरीद रहे हैं, मक्का बो रहा है मक्का भी खरीद रहे हैं।
एक राज्य बता दीजिए भाजपा शासित जो छत्तीसगढ़ से ज्यादा दाम दे रही हो किसानों को। ये अडानी के गुलाम, इनकी सारी नीतियां पूंजीपतियों के लिए होती है।
किसानों का दाना दाना खरीदेगी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, आपकी तरह नहीं है।
ये शांता कुमार आयोग की सिफारिश पर काम कर रहे हैं।
ये जो फैसले हैं 20 क्विंटल खरीदने के, वो भी भारत सरकार के फैसले पर आप आधारित करते हैं।
एफसीआई को बेचने का षड्यंत्र रचने वाले यही हैं। साइलो बन रहे हैं इनके पूंजीपति मित्रों के, यूपी में, नोएडा में, हरियाणा में।
आप गलत रिपोर्ट पेश करते हैं। माननीय मंत्री जी, पूर्व मंत्री अजय चंद्राकर ने यही तो कहा है कि कांग्रेस के लोग जो है 17.5 जो आपका रिपोर्ट है, कांग्रेस का झूठ है, कांग्रेस का मूल चरित्र ही झूठ बोलना है।
ये अडानी के गुलाम, इनके फोकस में कभी किसान नहीं रहा है। ये शोषण करने वाले लोग हैं।
आपका शीर्ष नेतृत्व ही छत्तीसगढ़ से झूठ बोल कर गया है।
15 साल छत्तीसगढ़ में लूटे, पिछले 8 साल से देश में किसान विरोधी नीति थोपने वाले यही है।
दाना दाना लिमिट नहीं होगा बोला था, पूरा एक फसल खा गए। 4 सालों तक आप सोए रहे छत्तीसगढ़ के किसानों के साथ अन्याय करते रहे 4 सालों तक के उनका धान 5 क्विंटल का पैसा कौन देगा?
नहीं, मुझे देवलाल जी इतना तो बताइए, सुरेंद्र जी जो बात कह रहे हैं,
आप बेरोजगारों को 4 साल तक पैसा नहीं दिए, उसका पैसा कौन देगा?
56 लाख मीट्रिक टन खरीदता था 17-18 में, 105 लाख मीट्रिक टन इस साल खरीदे। 12 लाख किसानों से खरीदी करते थे ये,
देवलाल जी,
माननीय नरेंद्र मोदी के भरोसे खरीदे, जो नकदी
26 लाख किसानों से हमने खरीदा।
लेकिन
पैसा आ रहा है किसानों का
रकबा बढ़ा है
जिस अंदाज से सुरेंद्र जी बात कह रहे हैं, देवलाल
20 करोड़ 4 रुपया
10 लाख हेक्टेयर।
जी, आप किसानों को कैसे आश्वस्त करेंगे?
आज माननीय नरेंद्र मोदी का पैसा है।
आप देवलाल जी, आप किसानों को कैसे आश्वस्त करेंगे? सुरेंद्र जी तो तार्किक तरीके से अपना पक्ष रख रहे हैं और आपको आईना भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप किसानों को कैसे आश्वस्त करेंगे?
ये देखिए, भारतीय जनता पार्टी बोला ना, बगल में ही हमारी सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, जहाँ धान भी खरीदा जा रहा है, गेहूं भी खरीदा जा रहा है। यहाँ पर सिर्फ एक ही फसल लिया जा रहा है, एक फसल को तो कांग्रेस वाले खा गए। उनके शीर्ष नेतृत्व पर भरोसा करके छत्तीसगढ़ की जनता ने ये जनादेश दिया, उस जनादेश का अपमान क्यों किए?
में जो 1030 रुपया प्रति क्विंटल डकैती की है किसानों के अधिकार में, उसके लिए कब माफी मांगोगे?
उनको माफी मांगना चाहिए छत्तीसगढ़ के किसानों से। अगर आप दाना दाना खरीदेंगे बोले थे, उनका शीर्ष नेतृत्व बोल के गया है, जो झूठ बोलने का आदी है, माफी मांगने का आदी है, जिसकी सदस्यता का भंग कर दी गई है, ऐसा शीर्ष नेतृत्व के भरोसे छत्तीसगढ़ की जनता आ गई। तो कहीं ना कहीं इस छत्तीसगढ़ में अगर किसानों के साथ अन्याय कर रही है, 35,000 लोग जो है, 35,000 किसान है जो लाइन में लगे हुए हैं विद्युत कनेक्शन की, आप विद्युत कनेक्शन नहीं दे पा रहे हैं।
शर्म करो, शर्म करो, जिस बात के लिए माफी मांगनी चाहिए उस पर छाती ठोक रहे हो। लोकतंत्र को बेचने वाले मोदी अडानी के गुलाम, अडवाणी से नफरत और अडानी से प्रेम, उसके पाप को ढाक रहे हो।
इस छत्तीसगढ़ की सरकार विद्युत कनेक्शन नहीं दे रही है। छत्तीसगढ़िया किसानों को 5 लाख
चलिए चलिए,
मेहुल चौकसे के पाप को ढाक रहे
रुपया मुआवजा देते हैं,
मैं समझता हूं
हो।
3 करोड़ 50 लाख रुपया मुआवजा देते हैं।
सुरेंद्र जी, देवलाल जी, आप दोनों मेहमान जिस तरह से अपना अपना तर्क रख रहे हैं, सुरेंद्र जी का कहना है कि बीजेपी को माफी मांगना चाहिए, 15 साल तत्कालीन रमन सरकार के वक्त क्या हुआ ये जनता जानती है बखूबी छत्तीसगढ़ की, प्रदेश की। लेकिन देवलाल जी का अपना तर्क है, देवलाल जी कह रहे हैं कि कांग्रेस कह कुछ और रही है, बता कुछ और रही है, लेकिन कांग्रेस की सरकार जिस तरह से काम कर रही है, किसानों के चेहरे जरूर खिलखिला रहे हैं, लेकिन 2023 में इसका कितना फायदा मिलेगा पार्टी को और बीजेपी इस मुद्दे को कैसे भुनाती है, कैसे आश्वस्त करती है किसानों को, यह भी देखना दिलचस्प होगा। सुरेंद्र जी, देवलाल जी और पारसनाथ जी, क्योंकि समय की कमी है इसलिए अब चर्चा को मैं आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा, इसलिए आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। छत्तीसगढ़ में फिलहाल किसानों को लेकर जो सरकार काम कर रही है, किसान इस वक्त खुश है, लेकिन अनेकों मुद्दे भारतीय जनता पार्टी उठा रही है, सत्ता में आने की बात कह रही है और कांग्रेस उसे खारिज कर रही है। भूपेश सरकार के भरोसे जनता है, लेकिन देखना होगा 2023 का ये रण किस तरफ जाएगा, चुनाव में किसकी जीत होगी। फिलहाल आज का मुद्दा में इतना ही, नमस्कार।